Hello dear students, welcome back to the class. मैं आपकी Accountancy एजुकेटर अंबिका सिंह आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने फेवरेट चैनल Magnet Brains पर। एक ऐसा चैनल जहाँ मिलता है आपको फ्री एंड क्वालिटी एजुकेशन। हम प्रोवाइड करते हैं English medium courses from class KG to class 12। इसके साथ साथ हमारा हिंदी मीडियम चैनल भी है जहाँ हम हिंदी मीडियम कोर्सेज प्रोवाइड कराते हैं from class 6 to class 12। So my dear students, यहाँ आपको CBSE बोर्ड के कोर्सेज भी प्रोवाइड होते हैं, साथ ही में आपको अदर स्टेट बोर्ड्स के कोर्सेज भी मिल जाते हैं जैसे कि Bihar board, UP, Rajasthan, MP, Delhi. Likewise हम अदर स्टेट बोर्ड्स को भी कवर करते हैं। तो हम प्रोवाइड करते हैं full organise course plus practice question. So dear students, बस आपको क्या करना है, जुड़े रहना है Magnet Brains के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करना है और इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना है अपने फ्रेंड्स के साथ, क्योंकि इस क्लास में हम क्या पढ़ने वाले हैं, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो हमारे Chapter नंबर 1 का है। जैसे कि Chapter नंबर 1 क्या है हमारा, Accounting for Partnership, जिसमें बेसिक कॉन्सेप्ट को हम डिस्कस कर रहे हैं। ऑलरेडी इस Chapter में बहुत सारे कॉन्सेप्ट को मैं कवर कर चुकी हूँ, हमने पढ़े हैं साथ में मिलके बहुत सारे कॉन्सेप्ट और उन कॉन्सेप्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस भी हम सॉल्व कर चुके हैं, राइट। जैसे कि प्रीवियस जो हमारी क्लास थी वहाँ हमने सैलरी और कमीशन से रिलेटेड कुछ कॉन्सेप्ट भी समझे और उनसे रिलेटेड क्वेश्चन भी हमने सॉल्व किए। तो यदि किसी भी रीजन से आपसे वो क्लास मिस हो गई है, सो नो प्रॉब्लम, आप उस क्लास को पहले देख लीजिए, राइट। आपको वो क्लास भी मिल जाएगी, आप उसको देख लीजिए, उसके बाद ये नया टॉपिक पढ़िएगा, क्योंकि हर टॉपिक क्या होता है, एक दूसरे से लिंक होता है, राइट। तो एक भी टॉपिक मिस नहीं होना चाहिए। तो हमने प्रीवियस क्लास में क्या देखा था, सैलरी कैसे हम लोग क्या करते हैं, पार्टनर्स को देते हैं। सैलरी का तो नॉर्मल अमाउंट होता है, उसको तो डायरेक्टली हम डेबिट कर देते हैं, किसमें, profit and loss appropriation account में। फिर वही हमने कमीशन से रिलेटेड चीजें भी देखी थी, जिसमें क्या किया था हमने, कमीशन को कैलकुलेट कैसे करते हैं, आफ्टर चार्जिंग, बिफोर चार्जिंग, दोनों कंडीशन में दोनों फॉर्मूलेज हमने देखे थे, राइट। तो आज जो हमारा टॉपिक है वो क्या रहेगा, इंटरेस्ट ऑन पार्टनर्स कैपिटल की। जब हम क्या करते हैं, पार्टनर ने जो कैपिटल दी है फर्म में, जब हम उस पर, हम मतलब कि जो फर्म होती है, जब उस कैपिटल पे पार्टनर को इंटरेस्ट देती है तो हम बोलते हैं उसको इंटरेस्ट ऑन पार्टनर्स कैपिटल। इसको कैसे कैलकुलेट करते हैं, इससे रिलेटेड क्या कॉन्सेप्ट है, ये सब हम देखेंगे आज की क्लास में। बेसिकली हम क्या देखेंगे, इससे रिलेटेड कुछ कॉन्सेप्ट, राइट। चलिए तो शुरू करते हैं इंटरेस्ट ऑन पार्टनर्स कैपिटल को जानना। कुछ कॉन्सेप्ट यहाँ पे है, उसको आज हम पहले डिस्कस कर लेते हैं। चलिए, interest on capital is allowed to compensate a partner for contributing capital to the firm in excess of profit sharing ratio, right. क्या बोल रहा है ये कि देखो, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल जो होता है वो हर फर्म क्या करती है, अपने पार्टनर्स को अलाउ करती है। क्यों अलाउ करती है, क्योंकि भाई उसने क्या किया है, कैपिटल को कंट्रीब्यूट किया है, फर्म में अपना कैपिटल लगाया है, अपना पैसा लगाया है। तो जो बंदा अपना पैसा फर्म में लगाएगा, फर्म उसको इंटरेस्ट तो देगी भाई, ये तो बनता है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना तो बनता है, है ना। फिर लिखा है लाइक इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग, जैसे कि इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग चार्ज किया जाता है पार्टनर से, वैसे ही पार्टनर को इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पे किया जाता है, राइट। फिर लिखा है it is also calculated at the agreed rate with reference to the time capital has been used in the business. तो ये किस रेट पे दिया जाता है, कैसे आप इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को कैलकुलेट करते हो, आप करते हो with reference to the टाइम कैपिटल मतलब जितने समय के लिए आपने कैपिटल दी है उतने समय के लिए ही आप क्या दोगे, इंटरेस्ट पे करोगे। और जो भी आपने रेट एग्री करके रखा होगा, आपकी partnership डीड आपने बनाई होगी, उसमें आपने लिखा होगा या उसमें आपने बताया होगा कि कैसे क्या करना है, कैसे कैलकुलेट करना है, क्या इंटरेस्ट ऑन कैपिटल किस रेट पे करना है, किस पार्टनर को कितने रेट पे देना, जरूरी नहीं सबको एक जैसे ही मिले भाई, किसी को कम किसी को ज़्यादा, वो डिफर करता है। तो वो सारी चीज़ें आपकी एग्री रहती हैं partnership डीड में, उसके अकॉर्डिंग आप क्या करते हो, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देते हो। और जिस टाइम के लिए आपने कैपिटल दी है उस पर्टिकुलर टाइम के लिए दोगे। ऐसा नहीं है दो महीने के लिए कैपिटल दी और साल भर का इंटरेस्ट मिलेगा, ऐसा नहीं है, जितने टाइम के लिए दोगे उतने टाइम के लिए इंटरेस्ट मिलेगा, राइट। फिर क्या कह रहा है आपसे, thus interest on capital is allowed on the opening balance of the partners capital. अब ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, ये जो पॉइंट लिखा है ना कि जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है वो अलाउ किया जाता है, मतलब फर्म जो है वो पार्टनर को पे करती है, किस पर पे करती है भाई, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, opening balance of the partners capital, इस चीज को याद रखना। जो पार्टनर की कैपिटल होती है उसका जो ओपनिंग बैलेंस होता है ना उस पे इंटरेस्ट देते हैं, क्लोजिंग बैलेंस वाली कैपिटल पे नहीं देते। समझ आया? तो यदि क्वेश्चन में कहीं क्लोजिंग वाली दी होगी तो उस पर कैलकुलेट करने मत मत लग जाना interest on capital, right. Closing वाली कैपिटल पे नहीं देते हैं, वहाँ आपको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कैलकुलेट नहीं करना है। आपको कहाँ कैलकुलेट करना है, ओपनिंग बैलेंस पे करना है। समझ आया? Opening balance of partners capital पे हम क्या देते हैं, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देते हैं। इस चीज को बिल्कुल फिट कर लो, दिमाग में फिट कर लेना है आपको, राइट। समझ आया? किस पे देते हैं हम interest on capital, opening balance of the partners capital. बार बार कह रही हूँ, राइट, इस चीज को याद रखना इंपॉर्टेंट है। In further capital, uh, if further capital is not invested और it is not withdrawn, यदि आपने क्या किया, कोई फर्दर कैपिटल विड्रॉ नहीं, फर्दर कैपिटल आपने नहीं ऐड करी है, इन्वेस्ट नहीं करी है, या फिर आपने विड्रॉ नहीं किया है, तो जो है आपकी ओपनिंग बैलेंस पर क्या, ओपनिंग बैलेंस ऑफ कैपिटल पे आपको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलता है। क्लियर हुआ? समझ में आया? ये इतनी कहानी इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की जनरल वाली थी। चलो अब आगे बढ़ते हैं। आगे आपको दो चीजें दी हैं, एक दिया आपको एडिशनल कैपिटल और एक आपको दिया है विड्रॉवल ऑफ कैपिटल। ये दो टर्म्स हैं, ये दोनों टर्म्स का क्या मतलब होता है हम पहले इसको सीख लेते हैं। एडिशनल कैपिटल मतलब if additional capital is introduced during the year, interest is allowed on it from the date additional capital is introduced till the end of the accounting period. क्या मतलब हुआ? देखो एडिशनल कैपिटल मतलब साल भर में आपकी जो आप कैपिटल देते हो वो तो ठीक है, उसकी जगह यदि आप कोई एक्स्ट्रा अमाउंट भी दे रहे हो कैपिटल का, कोई पार्टनर यदि फर्म में कोई एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ कैपिटल दे रहा है तो उसको क्या बोलेंगे हम, क्या बोलेंगे, एडिशनल कैपिटल। तो यदि आपने एडिशनल कैपिटल दी है तो भी आपको क्या मिलेगा, उस पर इंटरेस्ट मिलेगा, राइट। यदि आपको एडिशनल कैपिटल इंट्रोड्यूस कर रहे हो किसी भी वर्ष में तो इंटरेस्ट आपको उस पर भी अलाउ होगा, लेकिन जिस समय से आपने एडिशनल कैपिटल लेके आए हो उस समय से लेके at the end of the year तक मिलेगा। ऐसा नहीं है कि आपने अक्टूबर के मंथ में आपने एडिशनल कैपिटल दी और आपको जो इंटरेस्ट पूरे साल के लिए मिलेगा, ऐसा नहीं है।
जिस मंथ में लेकर आओगे तब से लेके लास्ट तक मिलेगा। जैसे छह महीने के लिए लाए हो तो सिर्फ छह महीने का मिलेगा, राइट। यही कहा है from the date additional capital is introduced till the end of the year. जब आपने इंट्रोड्यूस की थी उस तारीख से लेके एंड ऑफ द ईयर तक आपको इंटरेस्ट मिलेगा। जैसे फर्स्ट अक्टूबर में लाया तो अक्टूबर से लेके मार्च तक, थर्टी फर्स्ट मार्च तक छह महीने का आपको इंटरेस्ट मिलेगा। क्लियर है? यदि आपने क्या किया, एडिशनल कैपिटल लाए हो, राइट। फिर आपसे बोला है अगला विड्रॉवल ऑफ कैपिटल क्या होता है। If capital is withdrawn by a partner during the year and interest is allowed on capital, मान लो withdrawal of capital का मतलब होता है कि जो भी आपने कैपिटल दी थी फर्म में, सपोज मैं एक पार्टनर हूँ, मैंने फर्म में मान लीजिए दो लाख रुपए की कैपिटल लगाई, दो लाख रुपए फर्म को दे दिए एज अ कैपिटल। अब मैंने उसमें से कुछ अमाउंट विड्रॉ कर लिया, मैंने कहा मुझे यार बीस हज़ार रुपए की ज़रूरत है, तो वो जो कैपिटल का अमाउंट मैंने दिया था उसमें से मैंने निकाल लिए, बीस हज़ार रुपये निकाल लिए। अब मेरी दो लाख में से कितनी कैपिटल बची, एक लाख अस्सी हज़ार बची, है ना। दो लाख मैंने निकाल, दो हज़ार, हाँ, दो, बीस हज़ार मैंने निकाल लिए, तो वो बीस हज़ार क्या हो गई, मेरी विड्रॉवल ऑफ कैपिटल हो गई कि भाई दो लाख में से मैंने बीस हज़ार निकाल लिए, राइट। तो इस पर क्या कह रहा है, interest and is interest, interest is allow, interest is not allow on the amount withdrawn from the date of withdrawal. मतलब आपको फिर जो अमाउंट आपने विड्रॉ कर लिया है, जो अमाउंट आपने निकाल लिया है, उस पर फिर आपको इंटरेस्ट नहीं मिलता, राइट। ऐसा नहीं है कि यदि मैंने टू लाख में से ट्वेंटी थाउजेंड निकाल लिए तो स्टिल मुझे जो इंटरेस्ट है वो टू लाख पे ही मिलता रहेगा, नहीं। जितने टाइम तक आपकी टू लाख कैपिटल थी उतने टाइम तक का आपको इंटरेस्ट टू लाख पे मिलेगा। जब आपने क्या किया, कुछ अमाउंट विड्रॉ कर लिया, अब आपकी कैपिटल हो गई क्या, एक लाख अस्सी हज़ार, तो अब जो इंटरेस्ट मिलेगा वो एक लाख अस्सी हज़ार पे ही मिलेगा। समझ में आया? देखो यहाँ पे एक बार और समझो, मान लो मेरी जो कैपिटल थी फर्म में वो थी टू लाख। पहले मुझे मान लीजिए ज-, अ, अप्रैल से लेके अक्टूबर तक मेरी इतनी थी, है ना, अप्रैल से लेके अक्टूबर तक मेरी जो कैपिटल थी वो इतनी थी, तो मुझे जो इंटरेस्ट भी मिलता था वो, अ, आप कह सकते हो इस पूरे अमाउंट पे मिलता था। फिर मान लीजिए यदि मैंने अक्टूबर में क्या किया, इसमें से बीस हज़ार रुपये निकाल लिए, इसमें से मैंने बीस हज़ार रुपये निकाल लिए, तो अब मेरी जो कैपिटल है फर्म में वो कितनी बची, एक लाख अस्सी हज़ार बची। मैंने ये काम अक्टूबर में किया, राइट। ये काम कब किया, जो मैंने कैपिटल विड्रॉ की, ये कब करी मैंने, अक्टूबर में करी, राइट। अक्टूबर में मैंने ट्वेंटी थाउजेंड निकाले, तो अब जो अक्टूबर की डेट पे मेरी जो, अ, कैपिटल है फर्म में वो वन लाख एटी थाउजेंड बची। तो अब मुझे अक्टूबर से जो इंटरेस्ट मिलेगा वो मुझे इस अमाउंट पे मिलेगा। क्लियर है? जो आप विड्रॉ कर लोगे उस पर नहीं मिलेगा, अब जितना बचा है उस पर मिलेगा। तो मतलब अब अक्टूबर से लेके मार्च तक, कब से लेके, अक्टूबर से लेके मार्च तक अब जो इंटरेस्ट मिलेगा वो इस अमाउंट पे मिलेगा, और जो अप्रैल से लेके अक्टूबर तक मिला था वो मुझे इस अमाउंट पे मिला था। क्लियर है? अभी यदि नहीं समझ आ रहा हो तो टेंशन मत लेना, क्वेश्चन करेंगे तब बहुत अच्छे समझ आ जाएगा, राइट। क्वेश्चन करेंगे तो आराम से क्लियर हो जाएगा। तो ये चीज यहाँ पे लिखी है बस इतनी कि जो आप कैपिटल देते हो, if capital is withdrawn by a partner during the year and interest is allowed on capital, interest is not allowed on the amount withdrawn. यदि आप इंटरेस्ट देते हो कैपिटल पे और यदि आपने कैपिटल को विड्रॉ कर लिया है तो उस विड्रॉवल वाले अमाउंट पे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं मिलेगा, right. From the date of withdrawal, उस दिन से जब आपने क्या की कैपिटल विड्रॉ कर ली उस दिन से आपको उस अमाउंट पे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं मिलेगा till the end of the accounting year, last accounting year तक के डेट तक आपको नहीं मिलेगा। क्लियर है, समझ में आए दोनों कॉन्सेप्ट, एडिशनल कैपिटल वाले और विड्रॉवल ऑफ कैपिटल वाले, राइट। अभी क्वेश्चन करेंगे ना तो ये सब क्लियर हो जाएगा, जो अभी आप पढ़ रहे हैं ना, जब क्वेश्चन में अप्लाई करेंगे तो बहुत अच्छे से समझ आएगा, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट वाले कॉन्सेप्ट पे। ये हमारा कह रहा है provision related to interest on capital. कुछ प्रोविजंस हैं, हमने ऑलरेडी एक प्रोविजन पढ़ा हुआ है, है ना, वही किस पे, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पे, उसी से को मतलब आप कह सकते हो उसी से रिलेटेड ये इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का पूरा प्रोविजन दिया है, जो कहाँ पर है, इंडियन partnership एक्ट 1932 के अकॉर्डिंग है। तो चलिए देख लेते हैं। The provision related to interest on capital, ये प्रोविजन पूरा आपका किससे रिलेटेड है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल से रिलेटेड है, राइट right? चलिए, तो आपको केसेस दिए हैं और फिर उसके प्रोविजन दिए हैं, ये आपको बहुत अच्छे से समझ लेना है क्योंकि क्वेश्चन में इन्हीं चीज़ों को अप्लाई करना है और कुछ अलग से क्वेश्चन में नहीं पूछा जाता है। ये जो आपको प्रोविजंस दिए हैं, जितने भी आपको आप कह सकते हो इंपॉर्टेंट जो भी चीज़ें दी रहती है ना, इसी का एप्लीकेशन आपको कहाँ करना होता है, क्वेश्चन में करना होता है। तो बस इसको अच्छे से समझ लो, क्वेश्चन तो आराम से हो जाएगा। चलो तो सबसे पहला केस देखते हैं क्या दिया है। When the partnership deed does not exist or partnership deed does not provide for interest on capital. मान लीजिए आपकी partnership फर्म है और उसमें आपके पास कोई partnership डीड है ही नहीं, आपने कोई डीड नहीं बनाई है ना, और यदि बनाई भी है, सपोज यदि आपने partnership डीड बनाई भी है तो उसमें इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को लेके कोई चर्चा ही नहीं करी है, राइट right? कोई चर्चा नहीं है, और यदि partnership डीड ही नहीं है तो इस केस में क्या होगा, कई बार क्वेश्चन में ऐसा केस आपको देके रखेंगे, तो यदि ऐसा केस आपके पास क्वेश्चन में आता है तो आपको क्या करना है, interest on capital is not allow, आपको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना ही नहीं है। क्लियर? ये प्रोविजन में लिखा है, ये मैं नहीं कह रही हूँ, ये प्रोविजन में लिखा है। यदि ऐसा कुछ केस आपको क्वेश्चन में दिखता है तो क्या होगा, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आप नहीं दोगे। यदि आपके पास partnership डीड ही नहीं है और है भी तो उसमें इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को लेके कोई बात ही नहीं है, ना कोई रेट दिया है ना कोई कुछ दिया है, तो यदि ऐसी कंडीशन है तो आप इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं अलाउ करोगे। पहला केस समझ में आ गया, सिंपल सा था। अब दूसरा केस क्या लिखा है, when the partnership deed provide for interest on capital but is silent on whether interest is a charge or appropriation. अब देखो जो partnership डीड है उसमें इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को लेके तो कहा है, है ना, क्या मतलब कुछ ना कुछ तो partnership डीड में इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को लेकर लिखा है कि इस रेट पे देनी है, इस पार्टनर को कितनी देनी है, सारी चीज लिखी है। लेकिन एक चीज जो साइलेंट है, मतलब उस पर कुछ समझ नहीं आ रहा, उस पर कुछ चीज आप कह सकते हो क्लियरली मेंशन नहीं है, वो क्या कि जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है वो चार्ज है या फिर अप्रोप्रिएशन है। अब ये चार्ज क्या होता है, अप्रोप्रिएशन क्या होता है, ये हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं हमारी प्रीवियस क्लासेस में। इवन एक क्लास में मैंने इसका डिफ्रेंसिएशन भी आपको बताया है, राइट। तो चार्ज मतलब जो प्रॉफिट से पहले ही आपको निकाल देनी होती है, और अप्रोप्रिएशन मतलब जो प्रॉफिट शेयरिंग आता है उस जो मतलब जब आप पार्टनर में क्या कर रहे हो, प्रॉफिट को शेयर कर रहे हो, उसमें अप्रोप्रिएशन को क्या करते हो, मतलब इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को उस टाइम पर डिवाइड करते हो सभी पार्टनर्स में। जब क्या बनाते हो, प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन बनाते हो, उसमें जो प्रॉफिट आता है उसको डिवाइड करते हो सभी पार्टनर्स में। उस टाइम पे यदि आप क्या कर रहे हो, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दे रहे हो तो वो आपका अप्रोप्रिएशन है, और यदि प्रॉफिट कैलकुलेट करने से पहले ही दे रहे हो तो वो आपका चार्ज है। समझ आ गया, क्लियर। तो अगर आपको ये चीज़ नहीं पता कि भाई हमारा जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है ये चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट है या फिर अप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट है, तो उस केस में आप क्या करोगे, तो उस केस में आपको ये चीज़ करनी है। क्या करनी है, interest on capital is accounted as appropriation of profit, interest on capital is allowed only if there is profit. देखो ये बात यहाँ क्या कही गई है कि यदि मान लीजिए आपने इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को क्या समझ लिया, एक अप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट समझ लिया कि भाई जब हम प्रॉफिट को शेयर करेंगे उस टाइम पे हम इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को भी देंगे, राइट। ये हो गया आपका अप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट। यदि आपने इसको ये माना है तो फिर आप क्या करोगे, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को अलाउ करोगे कब, जब आपको सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट होगा। भाई जब प्रॉफिट होगा तभी प्रॉफिट शेयर होगा और तभी इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलेगा। यदि प्रॉफिट ही नहीं हुआ तो फिर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कहाँ से दोगे आप, ठीक है। तो अप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट यदि माना है तो जब प्रॉफिट होगा तभी ये डिवाइड होगा, अदरवाइज नहीं होगा। क्लियर है। फिर आपसे बोला है there are three possible situation as follow. तो इसकी तीन सिचुएशन होती हैं। सबसे पहले आपसे बोलिए लॉस। सबसे पहली सिचुएशन है लॉस की। मान लो यदि फर्म को क्या हो गया, लॉस हो गया, है ना, प्रॉफिट नहीं हुआ बल्कि लॉस हो गया, उस कंडीशन में क्या होगा, interest on capital is not allow, है ना, क्योंकि आपने इसको अप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट माना है, मतलब जब प्रॉफिट होगा जब ही इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलेगा, तो यदि लॉस हो गया तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं मिलेगा, कहानी खत्म। क्लियर है, सिंपल है। क्योंकि अप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट माना है, एक बार और समझा देती हूँ, अप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट माना है, इट मींस प्रॉफिट होगा तो ही इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देंगे, लॉस हो जाएगा तो नहीं देंगे। पहला केस समझ में आ गया, सिचुएशन पहली समझ आ गई, लॉस है मतलब नहीं मिलेगा। क्लियर। अब मैं दिखा रही हूँ आपको नेक्स्ट वाली सिचुएशन। सेकेंड सिचुएशन कह रही है profit before interest is equal to और मोर देन द इंटरेस्ट। अब मान लो चलो लॉस नहीं हुआ, मान लो प्रॉफिट हुआ, मतलब प्रॉफिट कैसा हुआ, या तो जितना इंटरेस्ट देना उसके बराबर ही प्रॉफिट हुआ या उससे ज्यादा हो गया, है ना। कैसा प्रॉफिट हुआ, या तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल से ज्यादा हुआ या बराबर हुआ, मोर मतलब उससे ज्यादा या उससे बराबर। इस कंडीशन में आपको क्या करना है, interest on capital is allow at the agree rate. जितना भी रेट आपने एग्री करके रखा होगा आपकी partnership डीड में, उस रेट पर आप क्या करोगे, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को पे कर दोगे। क्लियर, समझ आ गया। थर्ड सिचुएशन आपको देके रखिए, profit before interest is less than the interest, मतलब जो प्रॉफिट है वो आया तो है लेकिन वो कम है इंटरेस्ट से, मतलब जो प्रॉफिट आया है वो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल से कम आया है। इस सिचुएशन में क्या करोगे, interest is allowed only to the extent of profit in the ratio of interest on capital of each partner. मतलब उस केस में आप क्या करोगे, जो आपका प्रॉफिट है उसे आप डिस्ट्रीब्यूट तो क्या करोगे, बिफोर इंटरेस्ट आपका लेस आया, मतलब जो इंटरेस्ट आपको पे करना है वो ज्यादा है। सपोज देखो यहाँ पे बताती हूँ, ये आपका इंटरेस्ट है, है ना, ये आपका इंटरेस्ट है और ये आपका प्रॉफिट है, राइट। अब आपका जो इंटरेस्ट है वो मान लो अगर इतना है, राइट, आपका इंटरेस्ट इतना है लेकिन आपका जो प्रॉफिट है वो सिर्फ इतना है। इट मीन्स क्या है, आपका प्रॉफिट तो कम है लेकिन इंटरेस्ट आपका ज्यादा है, मतलब प्रॉफिट तो हुआ है, देखो लॉस की सिचुएशन तो नहीं है, प्रॉफिट हुआ है लेकिन थोड़ा सा हुआ है, लेकिन उस पर जो पार्टनर को इंटरेस्ट देना है वो बहुत ज्यादा है, समझ गए। तो इस सिचुएशन में हम क्या करेंगे, interest is allowed only to the extent of profit. तो जितना प्रॉफिट हुआ है हमें उतना ही हम क्या करेंगे, जो इंटरेस्ट का रेशो है उस रेशो में हम इंटरेस्ट को पे कर देंगे। Clear? In the ratio of interest, किसके रेशो में, अब इसको प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में नहीं करेंगे, ठीक है। वैसे तो प्रॉफिट को हम किसमें डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में करते हैं, लेकिन इंटरेस्ट से कम प्रॉफिट निकल के आया है तो अब इस प्रॉफिट को प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में हम डिस्ट्रीब्यूट नहीं करेंगे, बल्कि किसमें करेंगे, हम इंटरेस्ट ऑन कैपिटल के रेशो में करेंगे, राइट। क्या लिखा है, in the ratio of interest on capital of each partner. सभी पार्टनर्स को वो प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, लेकिन किसके रेशो में करेंगे, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल के रेशो में करेंगे, ना कि प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में। अभी आपको कंफ्यूजन हो रही होगी, समझ में इतना अच्छे से नहीं आ रहा होगा, जब मैं आपको क्वेश्चन कराऊँगी ना तब ये सभी कंडीशंस वहां पे फॉलो होंगी, राइट। तब हम एक एक करके कंडीशन उठाएँगे और क्वेश्चन करेंगे ना, तब आपको समझ में आ जाएगा बहुत अच्छे से, राइट। तो अभी फिलहाल थोड़ा थोड़ा देख लो जितना समझ आ रहा है, जितना नहीं आ रहा है वो क्वेश्चन क्वेश्चन जब सॉल्व करेंगे तो सारा समझ में आ जाएगा, राइट। अभी कंफ्यूज ज्यादा मत होना। चलो अब हम थर्ड वाली सिचुएशन देख लेते हैं। थर्ड वाली क्या कह रही है, when the partnership deed provides for interest on capital as a charge that is to be allowed whether there are profit और लॉस। मान लीजिए कि हमने इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को क्या मान के रखा है, चार्ज मान के रखा है कि भाई भले प्रॉफिट हो चाहे नहीं हो, हमें तो क्या देना है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना ही है। मतलब ये क्या है, चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट है, अप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट नहीं है, है ना। लॉस हो चाहे प्रॉफिट हो, हमें तो देना ही देना है। तो इस सिचुएशन में क्या करना है हमें, interest on capital is allowed whether the firm has earn profit और हैज इनकर्ड लॉस। तो वही चीज सेम है, चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट है, तो भले चाहे फर्म को प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है, डजेंट मैटर्स, हमें तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना ही है। क्लियर हुई ये सारी सिचुएशन समझ में आई? यदि नहीं आई है तो बिल्कुल टेंशन मत लो, मैं आपको क्वेश्चन करवाऊँगी तो यही सिचुएशन आपको क्वेश्चन में भी देखने को मिलेगी, वहां से आपको अच्छे से समझ आएगा। क्लियर? चलो आगे बढ़ते हैं अब हम कुछ जनरल एंट्रीज देख लेते हैं कि जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल होता है उसकी जनरल एंट्रीज हम कैसे करते हैं। कई बार क्वेश्चन में आपसे सम्स भी बोलते हैं, अकाउंट बनाने को भी बोलते हैं और उसके साथ साथ जनरल एंट्रीज भी बोलते हैं। तो इसकी एक बार एंट्री देख लो। If partner capital account are fixed, यदि आप किस मेथड से कर रहे हो, फिक्स्ड कैपिटल मेथड से कर रहे हो, तो ये दो एंट्रीज होती हैं आपकी किसकी, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की। सेम यदि आप फ्लक्चुएटिंग मेथड से कर रहे हो तो भी आपकी दो एंट्री होती हैं। सबसे पहली एंट्री आप किसकी करते हो, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल अकाउंट को डेबिट करते हो, आपको पता ही है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कहाँ दिया जाता है, डेबिट साइड दिया जाता है। और क्रेडिट कहाँ करते हो, पार्टनर के करंट अकाउंट में करते हो, राइट, क्योंकि ये फिक्स्ड है तो सारी चीजें कहाँ जाएंगी, पार्टनर के करंट अकाउंट में। फिर उसके बाद जो आपकी क्लोजिंग एंट्री रहेगी वो profit and loss appropriation account, क्योंकि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कहाँ जाता है, प्रॉफिट एंड लॉस में जाता है, तो प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन को हम डेबिट करेंगे to interest on capital account. Clear हुई, ये दो एंट्री होने वाली हैं, सेम ही है जो हमने इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग में भी देखी थी, है ना, सेम एंट्रीज है। फिर जो हम फ्लक्चुएटिंग मेथड यदि यूज कर रहे हैं तो भी हमारी दो एंट्री रहेंगी, interest on capital account debit to partners capital account, बस इतना फर्क आ जाएगा, यहाँ पे करंट था और यहाँ पे कैपिटल हो जाएगा, बस सेम एंट्री रहेगी। फिर जो क्लोजिंग एंट्री रहेगी वो हमें क्या करना रहेगा, profit and loss appropriation account पे हम डेबिट कर देंगे to interest on capital account. Clear, दोनों एंट्री समझ में आ गई सबको। चलो आपको यदि स्क्रीनशॉट लेना है तो आप ले सकते हैं इसका। चलो अब आगे बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट आपको दिया है कैलकुलेशन ऑफ ओपनिंग कैपिटल। अब आपको ये भी आना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल होता है वो किस पे हम पे करते हैं, ओपनिंग कैपिटल पे पे करते हैं। I think हमने प्रीवियस क्लास में एक ऐसा कहीं क्वेश्चन भी किया था जहां हमको ओपनिंग कैपिटल कैलकुलेट करनी पड़ गई थी, है ना। तो मैं जानती हूँ वहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन हो गई होगी, तो आज मैं उसका फॉर्मेट लेकर आई हूँ, इससे आपको पता लग जाएगा ओपनिंग कैपिटल कैसे कैलकुलेट होती है और हमें इंटरेस्ट इसी कैपिटल पे देना होता है। क्वेश्चन में यदि क्लोजिंग कैपिटल दिया है तो क्लोजिंग कैपिटल पे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं दिया जाता, ओपनिंग कैपिटल पे दिया जाता है। उसको कैलकुलेट करने का ये पूरा फॉर्मेट है, इसको मैं आपको समझाती हूँ तो फिर आपको आराम से पता लग जाएगा। तो सबसे पहले आपको क्या लेना है, capital at the end of the year, मतलब जो आपकी क्लोजिंग कैपिटल है, क्लोजिंग कैपिटल आपकी जो भी रहेगी एंड ऑफ द ईयर की, सबसे पहले आपको वो अमाउंट लेना है, वो कैपिटल लेनी है, है ना। उसके बाद आपको क्या करना है, कुछ आइटम्स को ऐड करना होता है और कुछ आइटम्स को लेस करना होता है। अब ये हम देख लेते हैं किसको ऐड करना है किसको लेस करना है, ठीक है। ये जो फॉर्मेट है ये पूरा आपका, यदि आप फ्लक्चुएटिंग मेथड से क्या कर रहे हो, अकाउंट बना रहे हो, तो ये फ्लक्चुएटिंग मेथड वाला फॉर्मेट है, है ना। इसके बाद मैं आपको फिक्स्ड वाला भी बताऊंगी। तो चलो क्या क्या ऐड करना होता है। सबसे पहले drawing against capital, withdrawal of capital, मतलब यदि आपने क्या किया है, कैपिटल को विड्रॉ किया है तो वो अमाउंट क्या कर दोगे आप, ऐड कर दोगे यदि आपने कैपिटल में से कोई ड्राइंग करी है तो। उसके बाद यदि प्रॉफिट में से कोई ड्राइंग की है तो उसको ऐड कर दोगे।
इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग यदि आपने पे किया है वो भी आपको ऐड करना है, और यदि आपने लॉस को शेयर किया है, जो भी आपका लॉस आया है उसको आपको ऐड कर देना है। It means कि जितने भी अमाउंट, मतलब ये सारी चीज़ें आप कहाँ रिकॉर्ड करते हो, क्रेडिट साइड पर रिकॉर्ड करते हो, है ना। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग या जो लॉस होता है वो सारा आप क्रेडिट साइड पे ही तो क्या करते हो, रिकॉर्ड करते हो। तो जो भी चीज़ें आपकी क्रेडिट साइड पे होती हैं उनको आपको ऐड करना है, बस इतना याद रखो। देखो प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन तो सबने बनाया है, सबको हमने सीख भी लिया है, आ भी गया हमको बनाना। तो उसमें जो भी एंट्रीज हम क्रेडिट साइड पे कर रहे हैं, यहाँ पे बस हमें क्या करना है, उन सभी चीज़ों को ऐड करना है। और, और दूसरी हैंड पे हमको क्या करना है, जितनी भी चीज़ों को हम डेबिट कर रहे थे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, जितने भी आइटम्स को हम डेबिट साइड पे रिकॉर्ड कर रहे थे उनको हमें लेस करना है, बस, और कुछ नहीं करना। अब आपको ये सारी चीज़ें रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, रटना बिल्कुल मत, बस माइंड में एक चीज़ रखना कि जब प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाते हैं, profit and loss appropriation account बनाते हैं, उस टाइम जितनी भी चीज़ें क्रेडिट साइड में जाती हैं उनको ऐड कर दो, और जितनी भी चीज़ें हमारी डेबिट साइड में जाती हैं उनको क्या कर दो, लेस कर दो, बस इतनी चीज़ करनी है। समझ में आ गया? तो क्या क्या चीज़ें लेस करनी है, जैसे कि additional capital introduce during the year, यदि आप एडिशनल कैपिटल लेकर आए हो तो वो लेस कर दोगे। पार्टनर को सैलरी या फिर रेम्यूनरेशन आपने दिया है वो आप लेस कर दोगे। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को लेस करना है, और जो भी आपका प्रॉफिट में शेयर आया है उसको आपको लेस करना है। ये सारी चीज़ें कर दोगे तो आपकी क्या आ जाएगी, opening capital, that is capital in the beginning of the year, opening capital आ गई आपकी, ठीक है। अब ये जो आपका अमाउंट आएगा इस पे आपको क्या देना होता है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना होता है सभी पार्टनर्स को। क्लियर हुआ, यहाँ तक समझ में आ गया। ये आपका था फ्लक्चुएटिंग कैपिटल वाला। जब आप फ्लक्चुएटिंग वाली मेथड करोगे तो ये सारी चीज़ों को आपको लेस करना है, ऐड करना है, और ये सारी चीज़ों को लेस करना है। समझ आ गया। अब यदि मैं आपसे बोलूँ फिक्स्ड वाली, फिक्स्ड मेथड से यदि आप कर रहे हो, सपोज कौन सी मेथड अप्लाई कर रहे हो, फिक्स्ड वाली, तो उस कंडीशन में ये सारी चीज़ें तो रहेंगी नहीं, क्योंकि ये सारी चीज़ें कहाँ रहती है, फिक्स्ड मतलब एक कैपिटल अकाउंट है, एक करेंट अकाउंट है, राइट। तो ये सारी चीज़ें आपके करेंट में रहती हैं, ये सारी चीज़ें आपके करेंट अकाउंट में चली जाती है पार्टनर के। सिमिलरली ये सारी चीज़ भी कहाँ जाएंगी, करेंट अकाउंट में। तो ये सारी चीज़ों को आप इग्नोर कर दोगे। सिर्फ और सिर्फ यदि फिक्स्ड मेथड है तो दो चीज़ रहेंगी, ऐड करने के लिए एक चीज़ रहेगी और लेस करने के लिए एक चीज़ रहेगी। जैसे कि ड्रॉइंग अगेंस्ट कैपिटल, ये चीज़ आपको लेस करनी है, ऐड करनी है, और जो लेस करना है वो क्या करना है, एडिशनल कैपिटल। बस ये दो चीज, बस ये दो चीज आपको याद रखनी है, एक ये वाली और एक ये वाली। बाकी की तो करंट अकाउंट में है, क्योंकि फिक्स्ड मेथड आपको पता है, हमने प्रीवियस क्लास में पढ़ा है, जब हम फिक्स्ड मेथड अप्लाई करते हैं it means हम दो अकाउंट बना रहे हैं, एक कैपिटल अकाउंट एक करंट अकाउंट, राइट। ये सारी चीजें तो करंट अकाउंट में जाती हैं, सिर्फ और सिर्फ कैपिटल अकाउंट में एक ये इन्फॉर्मेशन रहती है, that is withdrawal of capital, और एक हमारी रहती है एडिशनल कैपिटल, ये दो इन्फॉर्मेशन ही रहती है सिर्फ, ठीक है। तो इसे हमें ऐड कर देना है, इसे लेस कर देना है, बस, और कुछ नहीं करना है। आ जाएगी आपकी क्या, Capital at the beginning in the year. Clear, समझ में आ गया? अब जब हम कैलकुलेट करेंगे तब आपको और अच्छे से क्लियरिटी हो जाएगी। तो ये फॉर्मेट समझ आ गया, क्या ऐड करना है क्या लेस करना है। क्रेडिट वाले आइटम्स को ऐड करना है, डेबिट वालों को लेस करना है, बस। क्लियर? अब if you want you can take a screenshot. Done, screenshot ले लिया आपने। चलिए, तो आज हमने क्या देखे, इंटरेस्ट ऑन पार्टनर कैपिटल से रिलेटेड कॉन्सेप्ट देखे, सारी चीजों को देख लिया, राइट। तो आज का हमारा ये टॉपिक हमारी यही क्लास तक रहेगा। अगली क्लास में हम एक्सरसाइज भी करेंगे इस टॉपिक से रिलेटेड। तो जितने भी आज हमने कॉन्सेप्ट पढ़े हैं ना इंटरेस्ट ऑन कैपिटल से रिलेटेड, वो सारे कॉन्सेप्ट की बहुत अच्छे से क्लियरिटी हो जाएगी जब हम नेक्स्ट वाले क्लास में क्या करेंगे, एक्सरसाइज करेंगे सेम यही टॉपिक से, राइट। तो जुड़ना जरूर नेक्स्ट क्लास में, भूलना नहीं। डेली आपको क्लास अटेंड करनी है यहीं पर Magnet Brains में, जहां आपको मिलता है फ्री एंड क्वालिटी एजुकेशन। हम प्रोवाइड करते हैं English medium course from class KG to class 12, साथ में हम हिंदी मीडियम कोर्सेज भी प्रोवाइड कराते हैं फॉर क्लास 6 टू class 12। हम कवर करते हैं CBSE बोर्ड को भी और अदर स्टेट बोर्ड को भी हम कवर करते हैं, जैसे कि दिल्ली, बिहार, यूपी, एमपी, राजस्थान बोर्ड। इसके साथ साथ हम आपको वैदिक मैथ्स के कोर्सेज प्रोवाइड कराते हैं, स्पोकन इंग्लिश के कोर्सेज भी प्रोवाइड कराते हैं और रिवीजन के लिए क्रैश कोर्स भी प्रोवाइड किया जाता है। इसी के साथ साथ ई बुक्स या E-Notes का बेनिफिट लेना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है, आप उसको वहां से चेक कर सकते हैं। हमारे कोर्सेज देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को विजिट कर सकते हैं, मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं या फिर डायरेक्टली हमारी वेबसाइट पर जाकर भी आप हमारे कोर्सेज देख सकते हैं। Other social media platform YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, हर जगह आप हमें फॉलो कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो, पढ़ने में मजा आया तो लाइक शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। Till that take care and keep learning.